Welcome back friends, welcome to our study channel move on study. तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के बीच झारखंड सामान्य ज्ञान का डिस्कस करने जा रहा हूँ प्रश्न जो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस होगा और हेल्पफुल होगा आप लोग का झारखंड सीजीएल, झारखंड पुलिस और झारखंड के अपकमिंग कोई भी पेपर के लिए। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। First of all question is रहा हूँ, राज्य की कौन से पक्षी विहार साइबेरिया सहित विश्व के विभिन्न पक्षी के आने के लिए जाना जाता है? तो फ्रेंड्स आप लोग को ऑलरेडी पता होगा। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को क्या बोला, कौन सा पक्षी विहार, यहाँ पे मेन आप लोगों को फोकस करना पड़े विहार साइबेरिया वगैरह। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, देखिए विहार साइबेरिया के बारे में बोल रहा, तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, यानी उधवा पक्षी विहार होगा, उधवा पक्षी विहार होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, सबसे पहले उधवा पक्षी अभ्यारण्य ये कहाँ पाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये झारखंड के साहिबगंज में पाया जाता है, झारखंड के साहिबगंज डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है, जहाँ से गंगा नदी पास करती है, यानी कि झारखंड के साहिबगंज एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ से गंगा नदी पार करती है। वहीं पे फ्रेंड्स बिहार साइबेरियन सहित विश्व के विभिन्न पक्षी के आने के लिए जा, के लिए जाना जाता है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ उधवा पक्षी विहार का स्थापना कब हुआ था, तो ये आप लोग याद रखिए, इसका जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, क्लियर है। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, साहिबगंज के, साहिबगंज के एक जो विधानसभा क्षेत्र होता है, एक यानी बरहेट, बरहेट से आपका झारखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री है, याद रखिएगा, विधायक है, क्लियर है। चलिए बात करते हैं चंद्रपुरा पक्षी घाट, चंद्रपुरा पक्षी विहार। तो फ्रेंड्स चंद्रपुरा पक्षी विहार जो है वह बो-, बोकारो में, कहाँ पे, ये भी याद रखिएगा बोकारो में, क्लियर है। वही बात करते हैं फ्रेंड तिलैया पक्षी अभयारण्य। तो तिलैया पक्षी अभ्यारण्य हमारा होम डिस्ट्रिक्ट यानी कि कोडरमा में, ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्लियर है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बेतला राष्ट्रीय उद्यान कितने वर्ग किलोमीटर तक फैला है? तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंस है, ऐसा क्वेश्चन पूछता भी है। चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका याद कर लीजिए राइट आंसर 226.33। ये क्वेश्चन काफी तगड़ा है, ये जेपीएससी में पूछा था ये। देखिए बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो कि परमाणु सॉरी पलामू प्रमंडल के अंतर्गत आता है, यह जो फ्रेंड 226.33 याद कर लीजिए इस टाइप से 226.33 स्क्वायर किलोमीटर स्क्वायर के अंतर्गत यह फैला हुआ है, क्लियर है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ फ्रेंड, इसका जो स्थापना हुआ था वह 1986 में हुआ था। इसका स्थापना कब हुआ था? 1986 में हुआ था। और इसके साथ साथ आप लोग ये भी याद रखिए फ्रेंड, इसके जो उन्नीस सौ सैंतालीस में, याद क्वेश्चन कर लीजिए, इसे उन्नीस सौ सैंतालीस में संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था, क्लियर है। चलिए बात करते हैं friend national national sorry Betla national park का। तो फ्रेंड्स अगर इसके बारे में बोले इसका स्थापना कब हुआ, तो मैं अभी जस्ट डिस्कस कर दिया था दस सितंबर, ऑलरेडी अगर पूरा डेट के साथ पूछेगा तो 10 सितंबर उन्नीस सौ छियासी को हुआ था, ठीक है। अब देखिए मैं आप लोग को इसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। देखिए अगर आप लोग बेतला लिखते हैं तो इंग्लिश में आप लोग लिखिए B E T L A. अब देखिए बेतला का फुल फॉर्म होता है, इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आता है कि इसमें कौन सा शब्द नहीं होगा। तो बेतला नेशनल पार्क आप लोग आगे जान लीजिए लातेहार में है, इसका स्थापना हुआ था 10 सितंबर उन्नीस सौ छियासी को हुआ था। और फ्रेंड्स ये बाघ के लिए फेमस है, बी फॉर बाघ और बी फॉर बेतला, इस टाइप से याद करते हैं। देखिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ बी फोर, देखिए याद जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनते जाएगा। बी फोर होता है फ्रेंड्स बाइसन, ई फोर होता है एलिफेंट्स, टी फोर होता है टाइगर, एल फोर होता है लिपर्ड्स होता है, ए फोर होता है एक्सिस एक्सिस। ये आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा। बी फोर फिर से मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनेगा, bison, elephant, tiger, leopard, axis axis होता है। क्लियर है। और विश्व में सर्वप्रथम बाघों की जो गणना हुआ था वह 1932 में, सबसे पहले विश्व में पहली बार जो बाघों की गणना जो हुआ था वह 1932 में हुआ था, वह बेतला में ही कराई गई थी, यानी बेतला में कराई गई थी। क्लियर है, ये भी आप लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा। अब भारत सरकार द्वारा बेतला नेशनल पार्क का बाघ द्वारा चलाई गई थी, यानी प्रोजेक्ट टाइगर के द्वारा चलाई गई थी। क्लियर है। और झारखंड का ये सबसे बड़ा उद्यान पलामू अभ्यारण्य भी है, ये भी याद रखिएगा। झारखंड का सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो पलामू उद्यान जो है पलामू अभ्यारण्य ही है। क्लियर है। चलिए, और ये कहाँ पे है? लातेहार जिला में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपदा प्रबंधन के लिए ट्रेनिंग विथ एनालिसिस कार्यक्रम पायलट कार्यक्रम के तहत किन दो जिलों में चलाया जा रहा? तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंस है। तो देखिए, आपदा सुनिएगा ध्यान से, आपदा प्रबंधन के लिए ट्रेनिंग विथ एनालिसिस कार्यक्रम पायलट कार्यक्रम के लिए रांची और धनबाद, इसका राइट आंसर होगा रांची और धनबाद दो जिलों में चलाया जा रहा है, रांची और धनबाद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। झारखंड जलवायु परिवर्तन पर झारखंड सॉरी जलवायु परिवर्तन पर झारखंड कार्य योजना किस वर्ष प्रकाशित किया गया था? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा 2013 में हुआ था, 2013 में हुआ था। क्लियर है। बात करते हैं 2017, तो ऑलरेडी मैं फ्रेंड्स पिछले वीडियो में डिस्कस किया था 2017 में बहुत सारे स्कीम प्रारंभ हुआ था, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जोहार, आप लोग पढ़े होंगे। अगर क्वेश्चन आता है जोहार योजना कब प्रारंभ हुआ था, तो ऑलरेडी आप लोग को मैं बता दूं 2007 में सॉरी 17 में प्रारंभ हुआ था। और ये जो था फ्रेंड्स बेरोजगार युवकों को रोजगार प्रदान करना तथा निर्धन परिवार के लड़कियों को शादी करने की सहायता से संबंधित था। क्लियर है। और फ्रेंड्स ये भी याद कर दीजिए 2017 में ज्ञानोदय, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछता है, ज्ञानोदय योजना भी 2017 में प्रारंभ हुआ था। क्लियर है। इसके साथ साथ इसके साथ साथ हर घर नल हर घर जल योजना, यानी आप लोग के घर में भी देखे होंगे नल लगा होगा सरकार के द्वारा, ये भी फ्रेंड्स 2017 में ही योजना प्रारंभ हुआ था। फिर फ्रेंड्स इसके साथ ये भी याद रखिएगा श्रमिक पेंशन योजना, देखिए ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, श्रमिक पेंशन योजना भी 2017 में चालू हुआ था। फिर इसके साथ साथ ये भी याद रखिए pay and play, pay and play योजना भी आप लोग का 2017 में प्रारंभ किया गया था। ये कुछ इंपॉर्टेंस था जो मैं आप लोग बीच में डिस्कस कर दिया। क्लियर है। चलिए चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है ये। करो या मरो अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो मैं फ्रेंड्स इसके बारे में जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनेगा। करो या मरो, करो या मरो अंग्रेजी हमारे अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो का जो नारा जो दिया गया था, यह जो नारा दिया गया था वो सिंधु कानू के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा दिया गया था फ्रेंड्स? सिंधु कानू के द्वारा। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी हो गया, सिंधु कानू। देखिए मैं फिर से लिख देता हूँ जो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंस होगा, सिद्धू कानू होगा। क्लियर है। अब इसके बारे में जो डिस्कस कर रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा केवल। झारखंड के चार सगे भाई, मैं फिर से बोल रहा हूँ, पहला हो गया सिंधु, दूसरा हो गया कानू, चांद और भैरव, ये चार सगे भाई। क्लियर है। सिंधु, कानू, चांद, भैरव ने अंग्रेजों, जमींदारों व साहूकारों के विरुद्ध 1855-56 में, 1855 से छप्पन, अठारह सौ पचपन छप्पन में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया, जिसमें सिंधु ने, यानी सिद्धू जो बड़ा भाई था, सिंधु ने आंदोलन स्थल भोगनाडीह में नारा दिया था, यानी कि भोगनाडीह में यह नारा दिया था क्या ये नारा दिया था, करो या मरो अंग्रेजों हमारी माटा छोड़ माटी छोड़ो, यानी ये कहाँ पे दिया था? भोगनाडीह में दिया था। ये भी आप लोग याद कर लीजिए, कहाँ पे दिया था? भोगनाडीह में दिया था। और किसने दिया था? सिंधु ने दिया था। क्लियर है। चलिए, और संथाल विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ पचपन छप्पन के समय हुआ था। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह झारखंडी स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने अंग्रेज सेनापति क्विकलैंड को आंख में तीर मार दिया था। तो फ्रेंड्स ऑलरेडी आप लोग इसके बारे में कहानी पढ़े होंगे, तो मैं इसके बारे में सबसे पहले इसका राइट आंसर बताता हूँ। इसका होगा राइट आंसर तिलका मांझी। क्या होगा? तिलका मांझी। देखिए मैं जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा इसके बारे में। तिलका मांझी झारखंड के ऐसे स्वतंत्रता संग्रामी थे जिन्होंने अंग्रेज सेनापति क्विकलैंड, ये भी क्वेश्चन पर इसका क्या नाम था इसका, क्विकलैंड के आंख में तीर मार दिया था। तो कहते हैं फ्रेंड्स इसमें एक कहानी ये था, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, सुनिएगा। तिलका आंदोलन, देखिए तिलका आंदोलन जो हुआ था, सबसे पहले देखिए तिलका आंदोलन जो चला था वह सत्रह सौ तिरासी में, सत्रह सौ तिरासी से लेकर सत्रह सौ पचासी तक चला था, ठीक है। जिस देखिए तिलका आंदोलन के नेतृत्वकर्ता और गुरिल्ला युद्ध में निपुण, गुरिल्ला युद्ध से भी संबंधित है तिलका मांझी। तिलका आंदोलन के नेतृत्वकर्ता और गुरिल्ला, देखिए यहाँ पे ये भी आप लोग याद रखिए, गुरिल्ला, गुरिल्ला युद्ध के निपुण तिलका मांझी, जिसे फ्रेंड्स जाबरा पहाड़िया भी बोलते हैं, यानी तिलका मांझी को क्या बोलते हैं? जबरा पहाड़िया। जबरा पहाड़िया ने तिलका विद्रोह के दौरान सत्रह सौ चौरासी में, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट चीज, सत्रह सौ चौरासी में क्विकलैंड को तीर से मार गिराया, क्विकलैंड को तीर से मार गिराया। और तिलका मांझी को सत्रह सौ पचासी में, सत्रह सौ पचासी में भागलपुर में बरगद के पेड़ पर फांसी से सजा दे दिया गया था। ये कहानी था इसका। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? तिलका मांझी। क्या होगा फ्रेंड? तिलका मांझी। फिर से मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। तिलका मांझी का अगर बोले मौत कब हुआ था, तो इसका मौत हुआ था भागलपुर में, भागलपुर में इसका मौत हुआ था। ऐसे भागलपुर, और इसका जो मौत हुआ था फ्रेंड्स याद रखिएगा, ये बरगद के पेड़ पे लटका के मार दिया गया था, ठीक है। और तेरह मार्च, सॉरी तेरह जनवरी सत्रह सौ पचासी को मौत हुआ था, ये भी याद रखिएगा। इससे पहले इन्होंने क्या किया था, सत्रह सौ चौरासी में अंग्रेज, यानी कि अंग्रेज का जो था क्विकलैंड, उसको तीर मार दिया था, जो कि आंख में लग गया था। क्लियर है, ये भी याद सत्रह सौ चौरासी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तिलका मांझी का और नाम क्या है? जबरा पहाड़िया भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का वह विद्रोही आदिवासी नेता जो अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन करते हुए अपने परिवार सहित लगभग डेढ़ सौ लोगों के साथ वीर गति को प्राप्त हुआ। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा आप लोग याद रखिए, इसका होगा बुद्धू भगत। क्या होगा फ्रेंड्स? बुद्धू भगत। आगे आप लोगों को मैं क्वेश्चन समझाता हूँ। झारखंड का वह विद्रोही आदिवासी नेता जो अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन करते हुए अपने परिवार सहित लगभग डेढ़ सौ लोगों के साथ वीर गति को प्राप्त किया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बुद्धू भगत होगा। क्या होगा फ्रेंड्स? बुद्धू भगत। अब मैं जो बता रहा हूँ ध्यान सुनेगा। कोल विद्रोह के अग्रणी नेता, देखिए ये जो विद्रोह नेता थे ना, किस चीज के थे? कोल विद्रोह का था। तो कोल विद्रोह के अग्रणी नेता थे बुद्धू भगत के नाम से जाना था, जिन्होंने अपनी जमीन छीने जाने पर तथा उत्पीड़न से तंग आकर विद्रोह किया था और अपने परिवार सहित अंग्रेजों की विशाल सेना से डटकर मुकाबला किया था। अंततः अठारह सौ बत्तीस में, डेट याद कर लीजिएगा, अठारह सौ बत्तीस बत्तीस ईस्वी को लगभग डेढ़ सौ साथियों के साथ वीरगति को प्राप्त कर लिया था। तो राइट आंसर होगा बुद्धू भगत होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अबुआ राज एटे जाना महारानी राज टुडू का ऐलान किस आंदोलन में किया गया था? ये भी क्वेश्चन काफी तगड़ा ही है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। देखिए अबुआ राज एटे जाना, महारानी राज टुडू, ये जो ऐलान जो किया गया था यह बिरसा मुंडा आंदोलन के समय आंदोलन ये हुआ था, यानी बिरसा मुंडा आंदोलन। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग जानिए बिरसा मुंडा आंदोलन का जो स्वीकार हुआ था वो अठारह सौ पंचानवे से स्टार्ट हुआ था और फ्रेंड्स यह उन्नीस सौ तक चला था, अठारह सौ पंचानवे से लेके उन्नीस सौ पंचानवे तक चला था। क्लियर है, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्लियर है, अब देखिए मैं बताता हूँ, देखिए बिरसा मुंडा ने यह ऐलान किया था अबुआ राज एटे जाना महारानी राज टुडू, इसका जिसका अर्थ होता है अब मुंडा राज प्रारंभ हो गया। इसका अर्थ होता है फ्रेंड्स अब मुंडा राज प्रारंभ हो गया है और महारानी राज समाप्त हो गया। तो ये होगा बिरसा मुंडा विद्रोह। चलिए मैं एक्स्ट्रा कुछ फैक्ट्स बताता हूँ। देखिए बिरसा मुंडा से related first of all friends इसका आप लोग जान जन्म जानते होंगे कब हुआ था, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर का हुआ था और ये कहाँ हुआ था, खूंटी में हुआ था, उलिहाती गाँव में। क्लियर है, पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर का हुआ था। और इसके ग्यारह वर्ष बाद इन्होंने किस धर्म को स्वीकार किया था फ्रेंड्स आप लोग जानते होंगे। तो फ्रेंड्स यानी कि अठारह सौ छियासी में इन्होंने किस धर्म को स्वीकार किया था आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ईसाई धर्म को स्वीकार कर लिया था, ठीक है। और यह अठारह सौ पंचानवे से लेके अठारह सौ पंचानवे में फ्रेंड्स इन्होंने अठारह सौ पंचानवे से लेकर उन्नीस सौ तक उन्होंने यानी कि बिरसा मुंडा आंदोलन स्टार्ट किया था, विद्रोह स्टार्ट किया था, जिसमें फ्रेंड्स तीस नवंबर उन्नीस सौ अठारह सौ संतानवे को अठारह सौ संतानवे को रानी रानी सर्वेश्वरी का जयंती मनाने के लिए यानी हीरक जयंती के अवसर पर इसे छोड़ा भी गया था। क्लियर है, और इसका जो मौत हुआ था नौ जून उन्नीस सौ को हुआ था। क्लियर है, इसी वजह से नौ जून को प्रत्येक वर्ष झारखंड में बिरसा दिवस मनाते हैं। और इसके इसके जन्म दिवस के शुभ अवसर पर पंद्रह नवंबर को, को दो हज़ार इक्कीस से जनजातीय गौरव दिवस मनाया जा रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है ये। तिलका सॉरी ब्रिटिश काल में पृथक प्रशासनिक इकाई के गठन की मांग को लेकर किस संगठन ने साइमन कमीशन को एक पत्र पांग पत्र सौंपा था? तो ये क्वेश्चन काफी तगड़ा है, चलिए इसके बारे में बताना चाहता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड देखिए साइमन कमीशन कब आया था आप लोग ऑलरेडी पता है उन्नीस सौ अट्ठाईस में। तो यहाँ पे ऑलरेडी ऑप्शन के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। उन्नीस सौ अट्ठाईस में क्या हुआ था, छोटा नागपुर उन्नति समाज, छोटा नागपुर उन्नति समाज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, उन्नीस सौ अट्ठाईस। क्लियर है, इस टाइप से आप लोग लगा सकते हैं। अब जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा। उन्नीस सौ अट्ठाईस में छोटा नागपुर उन्नति समाज द्वारा बिशप बॉन ड्यूक और जुएल लकड़ा के नेतृत्व में पृथक प्रशासनिक इकाई के गठन को मांग को लेकर साइमन कमीशन को एक पत्र पत्र भेजा गया था, जिसमें झारखंड क्षेत्र के आदिवासियों के लिए विशेष सुविधाओं की मांग की गई थी। क्लियर है, चलिए बात करते हैं फ्रेंड्स किसान सभा। तो किसान सभा कहीं कहीं बुक में आप लोग देखते हैं, कहीं कहीं तीस लिखता है, कहीं इकतीस लिखता है। क्लियर है, और वैसे अगर बात करते हैं फ्रेंड्स Jssc का, तो Jssc ने इसका जो राइट आंसर दिया, Jssc ने दिया हुआ, Jssc ने जो दिया हुआ उन्नीस सौ इकतीस दिया। क्लियर है, तो किसान सभा का जो उद्घाटन जो किया था, इसका जो मेन नेता था ठेबले उरांव थे। कौन था? ठेबले उरांव थे। क्लियर है, और ये बात करते हैं आदिवासी महासभा। तो फ्रेंड्स आदिवासी महासभा का आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे आदिवासी महासभा का मेन कौन थे। क्लियर है, और छोटा नागपुर कैथोलिक का सभा का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ पंद्रह में हुआ था। क्लियर है, और आदिवासी महासभा का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ अड़तीस में। ये भी आप लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ से हंड्रेड टेन परसेंट एक ना एक क्वेश्चन आता है। ठीक है, मैं इसके बारे में जो भी डेट बता रहा हूँ फिर से सुनिएगा। सबसे पहले किसान सभा, किसान सभा का जो हुआ था, मैं अभी जस्ट डिस्कस किया था, 1931 में लिखेगा, 1931 में लिखेगा, ये JSSC के द्वारा था। इसका जो मेन संस्थापक था ठेबले उरांव था। क्लियर है। वही बात करते हैं फ्रेंड्स महा सॉरी आदिवासी महासभा, आदिवासी महासभा। तो आदिवासी महासभा के बारे में अगर डिस्कस करता है तो आप लोग इसका लीजिए 1938 में, क्या लिखे 1938 में। क्लियर है। और वही बात करता है फ्रेंड्स, अगर यही बोलता अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, तो उसका होगा उन्नीस सौ अड़सठ में। क्लियर है। और वही बात करते हैं छोटा नागपुर उन्नति समाज, तो छोटा नागपुर उन्नति समाज का जो स्थापना हुआ था वो उन्नीस सौ पंद्रह में हुआ था। किसने किया था? जुएल लकड़ा ने किया था। और वही नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं छोटा नागपुर कैथोलिक सभा, तो छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का जो स्थापना हुआ था वो 1933 में हुआ था, बोनसेप लकड़ा के द्वारा हुआ था। क्लियर है। इस टाइप से आप लोग पूरा का पूरा कंप्लीट रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा है। झारखंड राज्य के आंदोलन के लिए गठित झारखंड समन्वय समिति कुल कितने दल के को शामिल करने के लिए संयुक्त सम्मेलन का आयोजन किया गया था? तो फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंड्स आप लोगों को जानना पड़ेगा झारखंड समन्वय समिति के बारे में। मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ झारखंड समन्वय समिति का जो गठन किया था रामदयाल मुंडा के द्वारा किया गया था, रामदयाल मुंडा के द्वारा। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंस है, वैसे तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंस है, लेकिन आप लोगों को बोल रहा है सबसे पहले याद रखिएगा इसका गठन। देखिए झारखंड समन्वय समिति का जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। इसमें कुल, इसमें कुल फ्रेंड तिरपन लोग शामिल थे। थोड़ा सा देखिए इसका फ्रेंड्स याद रखिए इसमें कुल तिरपन लोग, थोड़ा सा लिख नहीं पा रहा, स्पेस नहीं फ्रेंड्स, इसलिए प्रॉब्लम हो गया था हमारे साथ। ये मैं ऑफलाइन पढ़ा रहा हूँ ना। देखिए झारखंड समन्वय समिति सबसे पहले याद रखिए इसका जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, याद रखिएगा। और इसका जो स्थापना किया था रामदयाल मुंडा, ये क्वेश्चन पूछता है, सेट में था ये, ठीक है, आप लोग देखे होंगे। ये जो इसका स्थापना किया था रामदयाल मुंडा ने किया था, रामदयाल मुंडा ने किया था, उन्नीस सौ सतासी में किया था। और फ्रेंड इसमें याद रखिए तिरपन संगठनों के प्रतिनिधियों के द्वारा इसका स्थापना किया गया था, तिरपन संगठनों के प्रतिनिधियों के द्वारा स्थापना किया गया था। अगर डेट एक्चुअली डेट बोलता है तो याद कीजिए ग्यारह सितंबर दो उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। क्लियर है। अब मैं जो बताऊं ध्यान से सुनिएगा, फिर से वो सुन रहा हूँ। पृथक झारखंड का समर्थन करने वाले तिरपन दलों को आपस में संगठित करने का उद्देश्य ग्यारह से तेरह सितंबर उन्नीस सौ सतासी को रामगढ़ में एक संयुक्त सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसी सम्मेलन के दौरान झारखंड समन्वय समिति, जिसे बोलते हैं J S C C, J C C का गठन किया गया था। ठीक है, और इसका मेन व्यक्ति कौन थे? रामदयाल मुंडा। तो राइट आंसर क्या होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग? ऑप्शन नंबर सी। छोटा नागपुर उन्नति समाज का विलय किसान सभा में किस वर्ष किया गया था? तो ये काफ़ी तगड़ा क्वेश्चन है, ये झारखंड के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, छोटा नागपुर उन्नति समाज का विलय किसान सभा में वह 1935 में किया गया था, 1935 में किया गया था। क्लियर है, इसे याद कर लीजिएगा। वही बात करते हैं फ्रेंड्स छोटा नागपुर, देखिए छोटा नागपुर उन्नति समाज, तो छोटा नागपुर उन्नति समाज का जो स्थापना हुआ था 1915 में हुआ था, जे एल लकड़ा ने किया था, जे एल लकड़ा ने किया था। क्लियर है। आ, वही किसान सभा का स्थापना 1930 में किया था, किसने किया था? ठेबले उरांव ने किया था। 1930 में इकतीस लिखिएगा, ठेबले उरांव ने किया था। क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड के सदानों के संदर्भ में असत्य कथन कौन सा है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग को असत्य कथन को छांटना है। तो वैसे मैं बताना चाहता हूँ इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, प्रजातीय दृष्टि से सदान गैर आर्य थे, गैर आर्य थे। क्लियर है। अब देखिए इसके बारे में जो जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनते जाइए। देखिए झारखंड में बाहर से आकर बसने वाले आदिवासियों व अंग्रेजों द्वारा दीकू कहा गया, जो कि राइट आंसर आपका यानी कि जो दीकू कहा गया वो आपका सही है। ये झारखंड के गैर जनजातीय मूल निवासी है, लेकिन प्रजातीय दृष्टि से सदान आर्य थे। शेष तीन बाकी कथन सत्य हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए सदानों की भाषा क्या है? सादरी है। सदानों का झारखंड का मुख्य व्यवसाय क्या होता है? खेती होता है। सदानों का आबादी झारखंड की कुल आबादी का आधा से अधिक है। देखिए निम्नलिखित में कौन जनजाति बारह हजारी और तेरह हजारी उपभाग से उप विभाजित है? ये क्वेश्चन काफी तगड़ा है। चलिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ध्यान से सुनेगा। चेरो जनजाति, ध्यान से सुनेगा फ्रेंड, जो मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन जनजाति बारह हजार और तेरह हजार उप विभाग में विभाजित है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा चेरो। क्या होगा? चेरो। तो आप सुनिएगा ध्यान से, चेरो जनजाति बारह हजार और तेरह हजार उप विभाग में विभाजित है। क्लियर है। अब इसको याद करिए बारह, इसे याद करिए तेरह। तो अब देखिए जिसमें संख्या देखिए बारह तेरह भी है और चेरो यानी कि चार, तो देखिए संख्या वाला आ गया ना, तो इस टाइप से आप लोग याद कर सकते हैं। क्लियर है। तो बारह हजारी और तेरह हजारी के उपभोग में कौन शामिल है? चेरो। आप लोग इस टाइप से याद कर, चार को लिखिए तो ये भी संख्या में लिख सकते हैं बारह और तेरह के रूप में। तो इस टाइप से मैं याद किया था। क्लियर है। तो राइट आंसर क्या होगा? चेरो जनजाति। क्लियर है। चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। तो देखते हैं भूमि भूमिजों के धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है? तो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, भूमि भूमिजों के धार्मिक स्थान को लाया कहते हैं। क्या बोलते हैं? लाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों का एक बेमेल छाटें। तो आप लोग को बेमेल को छाटना है। चलिए देखते हैं किस टाइप से क्वेश्चन पूछ रहा। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए घोटुल, तो आगे इसका आप लोग आंसर जानिए। इसका जो राइट आंसर होगा फोर्टी फाइव का जो राइट आंसर होगा डी होगा। क्या होगा? डी। ये बेमेल है। अब आप लोग को मैं जो बताऊँ ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स कोलवा सौर्य पहाड़िया का युवा गृह। कोलवा जो होता है ना, कोलवा जो होता है ये सौर्य पहाड़िया का होता है, यानी कोलवा जो होता है ना वह सौर्य पहाड़िया का होता है। ये क्वेश्चन आता है, सौर्य पहाड़िया का कौन है? कोलवा होता है, कोलवा होता है। ठीक है, चलिए अब डिस्कस करते हैं आप लोग बीच में नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए तथा संथालों के साथ साथ गोंड के युवा गिरी के नाम को भी घोटुल कहते हैं। ठीक है, अब देखिए घोटुल जो होता है वह संथालों को बोलते हैं, गीती ओड़ा को बोलते, गीती ओड़ा होता है बिरहोर का होता है, घूमकरिया उरा होता है, और गोंड का भी जो होता है वह घोटुल होता है। गोंड का क्या होता है? घोटुल होता है। इस चीज को याद कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंस है। मैं चाहता हूँ आप लोग हमारे साथ याद कर ले। देखिए फिर से याद करवाते, देखिए घोटुल जो होता है वह दो का होता है, एक होता है संथाली का, देखिए मैं लिख देता हूँ, संथाली का जो होता है युवागिरी वह होता है घोटुल, इसके साथ साथ गोंड, यानी संथाली और गोंड ये दोनों का जो होता है आपका घोटुल होता है। वही बात करते हैं फ्रेंड्स गीती ओड़ा, तो गीती ओड़ा जो होता है वह बिरहोर जनजाति का होता है। अब घुमकुरिया, घुमकुरिया देखिए उराव का होता है, और कुड़वा जो होता है वह सौरिया पहाड़िया का होता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड पंचायती राज में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण दिया गया? तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, झारखंड पंचायती राज 2001 अधिनियम के अनुसार महिलाओं को 50 प्रतिशत का आरक्षण दिया गया। कितना प्रतिशत का आरक्षण दिया गया? 50 प्रतिशत। और ये नियम बना था 2001 में, ये भी आप लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है ये। निम्नलिखित में किसी, किस साहित्यकार को गुरु गोमके के नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स अभी तक का सबसे इजी क्वेश्चन है ये। तो गुरु गोमके के नाम से किसे बोलते हैं? ऑप्शन के अकॉर्डिंग रघुनाथ मुर्मू को बोलते हैं, रघुनाथ मुर्मू को कहते हैं। क्लियर है? और ऑलरेडी फ्रेंड्स रघुनाथ मुर्मू के बारे में ऑलरेडी आप लोग बहुत जानते होंगे, मैं डिस्कस नहीं करना चाहता हूँ एक ही क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ओला चिकी के बारे में आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स, जो भाषा जो है उस इन्होंने ही दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जन्म संबंधित संस्कार के अवसर पर स्त्रियों द्वारा कौन सा लोकगीत गाया जाता है? तो फ्रेंड्स आप लोगों को बोले जन्म, जन्म के समय, तो ऑलरेडी आप लोग जानते होंगे जन्म संबंधी अवसर पर स्त्रियों द्वारा जो है ना झंझाइन गीत, ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाता है झंझाइन गीत को गाया जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा? झंझाइन, जो कि ऑप्शन नंबर डी में हमें नजर आ रहा है। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये। सोहराय चित्रकारी में किस देवता का चित्रण किया जाता है? तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, सोहराय चित्रकारी में कला का देवता प्रजापति या पशुपति का चित्रण किया गया। तो प्रजापति कीजिए या फिर पशुपति का चित्रण किया था, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। क्लियर है? फिर से मैं बोलता हूँ, सोहराय चित्रकारी में कला के देवता प्रजापति, देखिए मैं लिख देता हूँ, कला के जो देवता है वो प्रजापति, ठीक है। तो प्रजापति या फिर पशुपति का चित्रण किया गया, ठीक है, तथा पशुपति का सांड के पीठ पर खड़ा चित्रण किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिंगबोंगा जो होता है फ्रेंड्स वही याद रखिएगा, संथालों के जो देवता उसे बोलता है सिंगबोंगा। ठाकुर जो होता है वह होता है ठाकुर धर्मेश जो होता है वह उरांव का होता है। नेक्स्ट, टांगीनाथ धाम मंदिर किस जिले में स्थित है? तो क्वेश्चन मैं बताना चाहता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा केवल। टांगीनाथ जो होता है फ्रेंड, इसको इसके बारे में और मैं डिस्कस कर चलिए रहने देता हूँ। देखिएगा सोहराई भी इसमें क्या, देखिए फ्रेंड्स मैं कुछ एक्स्ट्रा कुछ डिस्कस करने आ रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। नहीं, सोहराय चित्रकारी बारे में देखिए, सोहराय चित्रकारी से क्वेश्चन आप लोगों को पेपर में आ सकता है, उसका मैं कुछ करंट अफेयर बताता हूँ, देखिएगा सुनिएगा। सोहराय व कोहबर चित्रकला को, सोहराय व कोहबर चित्रकला को 2020 में, 2020 में जीआई टैग मिला है, ये याद रखिएगा, जीआई टैग मिला सोहराय और कोहबर चित्रकला को। यह झारखंड में किसी भी श्रेणी में प्राप्त करने वाला पहला जीआई टैग है। क्लियर है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंस है। और आई थिंक 2022 में भी कोई गुमला या फिर कहीं का कोई क्षेत्र को मिला है, शायद ये धमका या किसी चीज़ को मिला है, छऊ यानी किसी चीज़ को मिला, मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं नहीं बता सकता हूँ, भूला हुआ। देखता हूँ, टांगीनाथ धाम मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ऑलरेडी फ्रेंड्स आप लोग जानते होंगे टांगीनाथ धाम मंदिर जो है गुमला में स्थित है। कहाँ पे ये? गुमला में। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो गया, तो गुमला, ठीक है। वही बात करते हैं फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट, जनजातीय शासन में धार्मिक कृत्य से संबंधित है। तो धार्मिक कृत्य से जो संबंधित है तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो उपरोक्त सभी हो जाएगा, बैगा नायके और कुड़ाम नायके, ये सभी होता है। तो राइट आंसर उपरोक्त सभी हो गया।
देखिए मैं आप लोगों को डिस्कस कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। बैगा, तो फ्रेंड्स बैगा जो होता है वह पढ़ा पंचायत शासन होता है, और नायके जो होता है ग्राम का धार्मिक प्रधान होता है। कुड़ुम जो होता है वह बाहर देवी देवता का पूजक होता है। मुंडारी लोक कथाएं नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, मुंडारी लोक कथाएं नामक पुस्तक के जो लेखक है वह होता है जगदीश चित्री गुनायक होंगे। Right answer option number third होगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में कुल सड़कों में राष्ट्रीय राजमार्गों के कुल योगदान कितना प्रतिशत है? तो फ्रेंड्स अगर आप लोग पढ़े होंगे तो आप लोग को ऑलरेडी पता होगा, झारखंड में कुल सड़कों में जो राष्ट्रीय राजमार्ग उसका जो प्रतिशत होता है बीस प्रतिशत होता है। कितना होता है ये? बीस परसेंट होता है। क्लियर है? और भारत के कुल राष्ट्रीय राजमार्गों में झारखंड का जो हिस्सा हुआ दो पॉइंट तीन प्रतिशत है, ये भी याद रखिएगा। राष्ट्रीय प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय प्रबंधन संस्थान, तो ये फ्रेंड्स याद रखिएगा झारखंड की राजधानी रांची में है। कहाँ पे ये? झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है और इसका स्थापना कब हुआ था? 2010 में हुआ था, 2010 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, श्री कृष्ण लोक प्रशासक प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ श्री कृष्ण लोक प्रशासन प्रशिक्षण संस्थान रांची में स्थित है। कहाँ पे फ्रेंड्स? रांची में स्थित है, ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। निम्नलिखित में से किसका संबंध हॉकी से है? तो चलिए हॉकी से क्वेश्चन है जो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंस होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा है तो दयामणि सोय, दयामणि सोय का संबंध है हॉकी से है। शताब्दी स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो शताब्दी स्टेडियम झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है, झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है। झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन किया गया था। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हमारा पेपर में आया था, यानी कि सहायक आचार्य में, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ इस 59 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। तो झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का जो गठन हुआ था वह 20 फरवरी 2009 को हुआ था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है JSSC के लिए, तो 20 फरवरी 2009 को होगा। क्लियर है? ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। क्लियर है? और इसके बारे में वैसा तो कुछ है नहीं, इसलिए मैं डिस्कस नहीं करूँगा। मेनली जो था मैं डिस्कस कर ही देता हूँ। और इसका चलिए नेक्स्ट देखता हूँ। नेक्स्ट, झारखंड क्षेत्र में वनों के प्रबंधन का सर्वप्रथम प्रयास किया गया था। तो फ्रेंड्स वनों के प्रबंधन का सर्वप्रथम जो प्रयास किया गया था वह जे एफ हेबिट के द्वारा किया गया था, जे एफ हेबिट के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर डी होगा। फोर्ब्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेन सूची 2022 में झारखंड की जसिंता केरकेट्टा को शामिल किया गया। जसिंता केरकेट्टा किस खेल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स अगर ऑलरेडी आप लोग पढ़े होंगे, जसिंता केरकेट्टा काफ़ी फेमस है, तो ये आप लोग पढ़े होंगे कवि एवं लेखिका है। क्या ये कवि एवं लेखिका है? अब मैं आप लोगों को जो बता रहा हूँ ध्यान से सुनिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, औरंगा जलाशय परियोजना किस जिला में स्थित है? तो औरंगा जलाशय परियोजना झारखंड के पलामू जिला में स्थित है। कहाँ पे फ्रेंड्स? पलामू, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आ गया।
ईचा और गाजिया बाँध किस नदी पर बनाई गई है? तो ईचा और गाजिया बाँध झारखंड के खरकई नदी पर बनाई गई है। खरकई, देखिए खरकई हो गया, क्लियर है। जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? तो मैं फ्रेंड्स आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय उद्यान झारखंड के बोकारो जिला में स्थित है। कहाँ पे ये? बोकारो जिला में ये स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या ये जैप आईटी, जिसका फुल फॉर्म फ्रेंड्स आप लोग को सबसे पहले आपको जैप का याद करना पड़ा, जे ए पी। तो जैप का आगे फुल फॉर्म याद कर लीजिए क्या होता है, झारखंड एजेंसी टू प्रो क्या प्रमोशन ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इसका जो स्थापना हुआ था ये भी आप लोग याद कीजिए 2004 में हुआ था। सब आप लोग को याद करना पड़ेगा, हमें भी खराब लगता है बोलने में। चलिए 2004 में होगा इसका स्थापना। झारखंड में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला का सही क्रम आप लोग को बताना है कौन सा होगा। तो यहाँ फ्रेंड्स आप लोग को बताना है जो है जिला के अकॉर्डिंग। तो चलिए इसके बारे में बताता हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा सर्वाधिक जो आप लोग वन के बारे में बोला नहीं है, देखिए आप लोग को मैं एक ट्रिक बताया था। देखिए सबसे ज़्यादा जो होता है वह पश्चिम सिंहभूम में है। कहाँ पे है? पश्चिम सिंहभूम में। उसके बाद लातेहार है, फिर चतरा है। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए में है। सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में बोले तो पश्चिम सिंहभूम में, फिर लातेहार में, फिर चतरा में। क्लियर है। और वही केवल प्रतिशत के आधार पर बोलता, अगर केवल प्रतिशत बोलता, देखिए मैं ले देता हूँ, अगर फ्रेंड्स केवल प्रतिशत बोलता तो राइट आंसर होता है लातेहार, अगर प्रतिशत बोलता है तो लतिया देंगे लातेहार। और क्षेत्रफल में केवल सर्वाधिक बोलेंगे तो पश्चिम सिंहभूम, और न्यूनतम और सॉरी न्यूनतम बोलेगा क्षेत्रफल और प्रतिशत के अकॉर्डिंग तो जामताड़ा। झारखंड में रबी फसल के अंतर्गत किस फसल का, का की खेती सर्वाधिक क्षेत्रफल की जाती है? तो फ्रेंड्स आप लोग को ऑलरेडी पता होगा इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर गेहूं नहीं है, धान होना चाहिए, लेकिन नहीं ऑप्शन में। तो फ्रेंड धान होना चाहिए, लेकिन धान के बाद क्या होता है, गेहूं होता है, तो गेहूं हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शंख नदी झारखंड के किस जिले से निकलती है? तो मैं फ्रेंड्स आप लोग ऑलरेडी पढ़े होंगे, शंख नदी झारखंड के गुमला, गुमला जिला से निकलता है, क्लियर है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन ये, पुनः स्थान और पुनर्वास नीति के तहत परिषद की वर्ष में कम से कम कितने बैठकें आयोजित होना चाहिए? तो इसके में कम से कम दो बार बैठक होनी चाहिए। अब बच चुका है लास्ट क्वेश्चन, देख सकते हैं क्या है, Jharkhand single window clearance act किस वर्ष अधिनियमित में किया गया था? तो ये लास्ट क्वेश्चन है, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड 2015। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में आता हूँ तो साइंस क्वेश्चन को भी मैं पूरा का पूरा डिस्कस कर दूंगा, ठीक है, और मैथमेटिक्स का भी मैं डिस्कस कर दूंगा। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल के साथ आप लोग बने रहिए, आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on study by Sagar Kumar. Thank you so much.